दो लोग साथ में ट्रेवल कर रहे हैं, तो यह हमको 15-15 kg अलाओ है, तो क्या एक बड़ी सी ट्रॉली आती है, जो 30 kg की होती है, क्या उसे हम सिंगल ले जा सकते हैं, यह प्लेस ओफ 15-15 दो ट्रॉली के जगा पे, तो अभी आ चुके हम लोग चन्ने इंटरनेशनल एरपोर्ट, टर्मिनल वन से आज हमारी फ्लाइट है, और इसके पहले बहुत सारे वीडियो जो अल्रड़ी आ चुके हैं, चन्ने से जहां से हमने फ्लाइट लिया था, और यदि आप चन्ने एरपोर्ट आते हैं, तो हमने अल्रड़ी यहां पर चन्ने एरपोर्ट का अलग से सेपरेड वीडियो बनाया है, तो आप उसे देख सकते हैं, जहां पर बहुत सारी चीजे हमने बताईए, यहां पर बहुत बड़ा मॉल है, वह मॉल का वीडियो देखना है तर नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक आपको बताने हो GP के लिए, तो चेक लिए हमेरे पास दो टौली बैग है, अल्रेडी हमने कि आप बड़न कि नीकाल लीया है, यहां दे भी निकाले ले। यहां पर आकर बम कर आदे कर दोुछी जो करआ सकते हैं, अभी स्क्रisions है तो रिसंट अब्डेटों हे उसके हिसाब कि यदि हम लोग साथ में ट्रेवल कर रहे हैं तो क्या एक बड़ी सी ट्रॉली आती है जो 30 kg की होती है क्या उसे हम सिंगल ले जा सकते हैं इन प्लेस ऑफ 15-15 दो ट्रॉली की जगह पे तो उसे क्या वाक कि मतलब दोनों लोगों का हाथ फसा नहीं रहेगा कोई एक लोग रहे कि ऐसा पॉसिबल है कि नहीं और यह जानकारी सिर्फ मैं इंडेगो के लिए दे रहा हूं हो सकता है तो उसे अलग अलग रोल्स होते हूं तो चली चलते हैं चेक इन करते हैं हमारे पास को अभी दो है बट मैं यह जानकारी आप लोगों साथ सेयर करूंगा और पूरे ले थे उसके लगवाब 15 केजी का सबस्ते हैं जो कोटा वाला ट्रोली था हूँ पांच केजी तो टोटल जो हमको 15 अलाव होता है प्लस वन बैग ही अलाव होता है जब आप टिकेट बुक कर रहे होंगे या फिर आपके पास जो टिकट होके वापी लिखा रहेगा 15 केजी लेकिन यदि आप चाहते हैं कि 30 केजी लेकर जा सकते हैं तो उन्होंने बताया कि टोटल आप 32 केजी का बैग आप लेकर जा सकते हैं मैक्समिंट क्यापसिटी जो उसकी होती है यहां पर एरलाइन के एकोडिंग इंडगो के गौडिंग 32 केजी तक दो लोग साथ में ट्रे सकते हैं किन हो चुका है हमें बॉर्डिंग बास मिल चुका है चली चलते हैं सेक्रेटी चेक अरिया की तरफ और यह जानकरी देगना बात आप हमारे वीडियो को स्कीप मत कर देना पूरी हमारी जर्नी को देखिए काफी ब्यूटिफुल टेक आउफ हमने दिखाया है और तो सारी जंकरी आपको आगे भी मिलेगी तो फैनली हमारी सेक्रेटी चेक हो चुकी है अब यहां से हम लोग चल रहे हैं लॉंच इसके पहले यहां का लॉंच और वीडियो बनाया कि कि इस तरह से आप एक्सेस कर सकते हैं कि इस तरह से दो रुपियो में आप मन भरकर ब्र देंगे एक इंफोर्मेशन पाकर तो बहुत सारी चीजी आप मिस्स कर देंगे अभी आपको ब्यूटीफुल टेखाई देगा काफी मजदार क्योंकि आज आस्मान पुरक साफ है किसी तरका कोई कोहरा नहीं है कोई बातल नहीं है काफी मजदार होने वाली है टेकॉफ वा आपको सारे टीप्स मेलेगा कि कस तरह साफ़ लौजमेंटी कर सकते हैं कि किस तरह साफ़ दो रुप्य में mellan अगर लन्ज प्रिफास्ट सब कुछ कर सकते हैं अब यहां से चल रहे हम लोग बोडिंग गेट की तरफ जहां से हमारी फ्लाइट की बोडिंग होने हाली है आपको सेकेंड फ्लोर पर मिलेगा है कि हम लोग आ चुके हैं यहां पर जब से ग्रोटेशी के अरिया आप आएंगे तो आगे ही आप आएंगे उसके बाद ही आपको यह चीज मिलेगा लेट साइड आपको ट्रेवल लाउन चलिए जाएगी राइट साइड आपको गेट नम और इधर फिर इधर चार यह देखेंगे इधर भी है बैठने के लिए यह इस तरीके करता है तो आप यदि नाइट में भी आप आते हैं तो आराम से आसानी से चाधर आप अपने साथ करी केज यह और इधर आराम से सो जाए कोई दिक्कत नहीं है तो बर दिरिंग आप यह काफी ज्यादा ठंडा हो गया है इसको ठंड लग रही है क्या मैगी घनिये चाई चाई तो 150 कि आती है अब चली मैगी के लिए देखे आते मैगी कितना है अब एक्चुली क्या है जहां लोग बैठे थे ना इस तरह की के जहां पर बैठने के लिए और सोने के लिए देखा है और खासकर आपके जब नाइट में फ्लाइट होती है लेह वा टाइमिंग का ज़्याता है तो इस तरी किन रहता है तो आप आदा महीं से अरा म कर क包 together और यहां पर मैगी के लिए बोला है तूफिप्टी वन मैगी आगा चाहिए यह प्याकेट वाले देंगे कि यह देंगे बूत मिक्स करके देते हैं कप मैगी तूफिप्टी एक लागी 4 रेड रेड कप मैगी अच्छा है तो कुछ और खा लें कि मैगी टूफिप्टी की मतलब जहां पर 10 रुपी के पैकट मिलती है उसको यह लोग बना के देंगे टूफिप्टी रुपी और जो यह डब्बे में दिखाया है जिसमें बस पानी डालना होता है हॉट वाट वाटर और मैगी बन के तियार इसमें 400 तो मैगी तो हमारे खान बस डालने सोके 400 तो चो तो फिप्टी की मैगी तुम खापाऊगी इससे तौचा आईगी अब इसको यह लोगी बने क्राप आप अब इसको प्रेंच के पेंगा इसको यह जिए पर देक रहा है एक जो पांड़ा ने मतलब आड करना है या लिडिक अडिक अडिक एडिक अ कि तो गाइस वहां पर मुंबई में हमने पूचा तो 150 की चाय मिल दे थी यहां पर चैनी में 190 की मिली मैं पुठंडा लगा तो उनके वजी से पिलानों तो पड़ेगा लगों पर देखेंगे तो आपके जो बोड़िंग पास में गेट नमर दी आती है वो चेंज भी हो सकती है तो आप अपने हां लाइक चेक करते रहेंगे अभी क्या है टाइम हो चुका है हमारा बोड़िंग अब आप देखेंग अब देखेंगे तो बोड़िंग पर मजो है यह देखेंगे घेट नमबर तु थी अभी गेट नम्र 2 में देखें नेक्स्ट बोड़िंग यहां पर हैदरबाद के लिए हैं अब दूसरी फ्लाइट के लिए यहां पर देखिए यह गेट नमबर 3 नेक्स्ट बोडिंग फ्लाइट 6C113 जो की रांची के लिए जाएगी लेकिन अभी तक कोई भी इंफोर्मिशन हमारे मुवाइल में मैसेज के तुरू भी नहीं है जेनरली कहता है कि मैसेज के तुरू आपके मुवाइल में आ जाती है या फिर अनॉंस्मेंट कर दी जाती है फाइनली गेट अटेंडेंट ने बताया कि अभी गेट नमबर 3 हो चुका है हमारा गेट नमर 3 है वहां से हमारी वोटिंग स्काट होगी कुछ आया मेसेज वेसे जाएगा गेट नमबर 2 लिखा ना जो अभी भी हमें जो मेसेज आया फिर जो भी अटेंडेंट रहते हैं तो आज की जो जर्नी होने वाली है वह है चिन नई से रहां छी इंडिगो से 1733 किलोमेटर तक की जर्नी होगी दो घंटे में कि अधिक कभी नई जानकारी पता चलिए मैं सोचा आप से सेर कर दूँ अभी आपको कुछ दिर पहले वीडियो दिखाया ठीक है वहां पर क्या है कि किसी बंदे ने हो सकता है कि जो चेक इन है बहुत लेट से आया हो या फिर टायम हो गया हो जिसके वज़े से चेक इन बैग लेने से मना कर दिया वह क्या कि उसे ही उस से क्रूटी चेक एरिया से क्रॉस करके आ गए और उसके जो बैग का वल्यूंता कम से हम 15 कज से ज्यादा था तो एस पर जो रूल से लगवग आप साथ के जी तक का जो है अपने साथ कैबिन बैग में ले जा सकते हैं लेकि फिर वह चेक इन बैग के साथ ही चला जाएगा फिर इनको बेल्ट में जब यह उत्रेंगे तो वहाँ पर मिल जाएगा तो इस तरह के सीनारियो में कभी ऐसा कर सकते हैं तो यह को चेक इन काउंटर बंद हो गई है रिक्वेस्ट करने पर भी वह नहीं कर रहे है तो आप आ पर पर अचेक एन बैक जो इधर ही लेती आंगे वह सकता है कि उस टाइम में अलाव भी नहीं किया जाएगा ऐसा भी हो सकता है एड़ट टू एयरपॉरट और एयर्लाइन टू एर लाइन डिफर कर शकता है पर रिक्वेस्ट करने के बाद हो सकता है एक्सेप्शनल केसे मे चलिए उसके बाद से आपको लगेंगे अब हम लोग को का जो बोर्डिंग हो चुके हैं चल रहे हैं फ्लाइट की तरफ और यह फ्लाइट है जो दिख रही है यह यह इसी फ्लाइट से हम लोग जाने वाले जो जो खो को सहति खरतर है वाले की शुके हैं घटाईनी यह इसी के तस्लण के सांगी होग और फand deच ज्लाइब को बीदेग के दिल्काने वीदे आपको फो बॉगको शुके एल अबदागी चाने बड़ को दो एले प्लागlide जिलोग्य को जोग्स कि अली मेंा जोग्स कि आ अब दो अब नगाज तो फैनली बैठ चिक हम लोग लाइट में लगाज अब वेल्कम आप अब आप अब आप अब लाइट में लाइज और जेटमें वर्डोग वड़के लुट्टबर वेल्कम आप अब आप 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 अप अब आया है आएट Corn शेख़ में ज जब आप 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 और गाइज अब हमनों लेंड करने वाले का जब दिपावली का जिस जगमा का हाट लग रही है यार और किता टाइम हुआ अभी आभी सवाच छह बचे हैं और देख करके ऐसा लग रहा रात हो गई है 6.15 और रांची में तो अंदेरा हो गया अब आप मोबाइल फोन्स का इस्टिमाल कर सकते हैं आप अपनी सीट पॉकिस्टीक से डिख से ताकि आपका कोई सामान ने रहना जाएं सीट पेल्स का संकेट बंद होने तर सिते आप अपनी कुर्सी की बीटी बांगे हैं आप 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 इसमें जो चिन्नित हो जाएगा कि यह आप ही कब आगे जैसे यह हमने मास्क लगाया था ठीक है और बहुत सारे चीजें जो है मैं टिप्स अगर देता रहता हूं और एक वीडियो में सब कुछ बताना पॉसिबल नहीं है तो हमारा एक प्लेलिस्ट एक अनेटिव फ्लाइट इस लिए मैं व्लोग के साथ साथ ट्रेवल टिप्स आप अप यहाँ जांकारी भी हो और आप फिर व्लोग को भी इंजॉइ कर सके इसलिए मैं व्लोग के साथथ ट्रेवल टिप्स भी डालता रहता हूं ताकि आप यदि टाइम दे रहे हमारी वीडियो को देखने के लिए 20 मिनट्स 30 मिनट्स जो भी वीडियो में बनाता हूं तो उसे आपको सीख सको यह हमारा एम रहता है साथे साथ यह उद्देश से रहता है कि हमने जो प्रोब्लम फेस कर रहा है वो सारे चीज आप साथ साजा किया जाए ताकि जो हमने फेस किया है वह आप अपने ट्रेवल के तो नहीं करें तो बहुत सारी वीडियो बना चुका हूं आपको और बहुत सारे टिप्स वगरा से सारे वीडियो को जो है रहें डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे नहीं तो आप देख सकते हैं और इसे के साथ यह बीटीफुल वीडियो यह पे अंड करते हैं मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए टटा बाबाई और हमारे वीडियो इसी तरह पसंद करते रहें अब को मिल जाएं इसके लिए जल्दी से बेल आइकोन पर क्लिक कर देजिए सब्सक्राइब ही कर लिए थैंक्यू बाबाई